हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आपके पास एलजी का smart tv है तो उसमें आप रिकॉर्डिंग किस प्रकार कर सकते हो। रिकॉर्डिंग का मतलब ये नहीं कि जिस प्रकार अभी मैं अपने फ़ोन से वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उसका मतलब ये रिकॉर्डिंग नहीं। रिकॉर्डिंग का मतलब जिसके अनुसार यहाँ पे जी अनमोल सिनेमा पर मान लो कि ये मूवी दे रहा है तो ये मूवी मुझे देखना है और मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं इस मूवी को मिस कर दूँगा। लेकिन smart tv में एक ऐसा फीचर है, एक ऐसा फंक्शन है जिस प्रकार से आप इस मूवी को रिकॉर्ड कर सकते हो अपने टीवी में ही और इसे आप कभी भी देख सकते हो। तो इसको रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले आपको एक पेन ड्राइव की ज़रूरत पड़ेगी। तो पेन ड्राइव मैंने अपने टीवी के पीछे लगा दिया है, मेरे पास एट जी बी का पेन ड्राइव है, उसके पीछे मैंने लगा दिया है। तो अगर पेन ड्राइव हो तभी, पेन ड्राइव अगर पास अगर आपके पास रहेगा तभी ये रिकॉर्ड हो पाएगा, नहीं तो नहीं रिकॉर्ड हो पाएगा। तो पेन ड्राइव आप लगा देना अपना टीवी के पीछे। अब मैं आपको सिखाता हूँ कि करना क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये मेरा मैजिक रिमोट है। ईजिली यहाँ पे चार बटन देखो आप, ये बटन, एक बटन, ये दूसरा बटन, ये तीसरा बटन, ये चौथा बटन, ठीक है ना। इस चार बटन में किसी भी बटन को आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि ये पहला बटन, दूसरा बटन, तीसरा बटन और चौथा बटन, कोई भी बटन को आपको क्लिक कर देना है। सपोज़ कर लीजिए मैं ये वाला ऊपर वाला बटन क्लिक करता हूँ, तो बटन मैंने क्लिक किया तो मेरा को देख सकते हो कि कुछ इस तरह का इंटरफेस खुला, ठीक है। देख लो, फिर से हट गया। मैं फिर से कोई सा बटन, इस बार सपोज लो कि मैं निचला वाला बटन क्लिक करता हूँ, तो निचला वाला बटन क्लिक किया, वहाँ पे देख लो कि मेरा किस प्रकार का इंटरफेस, स्टार्ट रिकॉर्डिंग का इंटरफेस आ गया। तो फिर से क्लिक कीजिए, फिर से स्टार्ट रिकॉर्डिंग आ गया, फिर से ओके क्लिक कर दीजिए। ओके यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि current time is not set, do you want to set it up now, इस तरह का मेरा इंटरफेस खुला। तो ये जो इंटरफेस खुला, यहाँ पे यस और नो का ऑप्शन आ रहा है, तो यस में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक कहाँ से कीजिएगा, बिचला बटन से। यहाँ पे ये रहा मेरा बिचला बटन, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है ना। तो ओके पे प्रेस कर दीजिए। तो ओके के ओके पे प्रेस कीजिएगा तो कुछ मेरा इस तरह का लोडिंग होगा और इंटरफेस देखिए किस प्रकार का खुलेगा। सबसे ऊपर देखिए, सबसे ऊपर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि सेट ऑटोमेटिकली ये सबसे ऊपर है, तो उसको आपको अलाउ कर देना है एक बार। अलाउ किस प्रकार कीजिएगा, ये अपना रिमोट लीजिए और रिमोट को अगर आपको माउस की तरह काम करना है तो इस प्रकार से एक बार ऊपर कर दीजिए, ऊपर या फिर नीचे किस प्रकार पर भी कीजिएगा तो आपका ये माउस की तरह काम करने लगेगा। तो सिंपली आपको इस तरह करना है। तो सेट ऑटोमेटिकली ये हमारा है, इसको अलाउ कर देना है। डेनी है ये अभी हमारा, इसको अलाउ करेगा। तो इसमें ओके जब क्लिक कीजिएगा आप तो ये हमारा अलाउ हो जाएगा। मैं ओके क्लिक करके दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को। यहाँ पे जाइए आप लोग सिंपली और इसको अलाउ कर दीजिए। अलाउ इतना कर दिए, उसके बाद अलाउ करके फिर से आप इसको डेनी ही डेनी पे ही कर दीजिए, यानी कि फिर से इसको आप ऑफ ही कर दीजिए। तो एक बार और ओके क्लिक कीजिएगा तो ये आपका ऑफ हो गया। ऐसा करने के बाद आपको इसको एक्सिट कर देना है। देख लो मेरा बटन कहाँ पे एक्सिट का, ये रहा मेरा एक्सिट वाला बटन, तो एक्सिट कर देता हूँ मैं। तो यहाँ पे इतना दो तीन बार जब क्लिक कीजिएगा तो एग्जिट हो जाएगा। अब क्या करना है, अब फिर से वही चार बटन में से कोई बटन आपको क्लिक कर लेना है। तो चार बटन में से कोई बटन में मैं निचला वाला क्लिक कर ले रहा हूँ, तो फिर से स्टार्ट रिकॉर्डिंग का आ गया, तो फिर से ओके प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि रिकॉर्डिंग सेटिंग मेरा आ चुका है, वहाँ पे रिकॉर्ड का भी ऑप्शन आ चुका है और रिकॉर्डिंग ड्यूरेशन यहाँ पे नीचे देखो तीस मिनट के लिए है। और करंट स्टोरेज डिवाइस में देख लो आप कि मेरा seven point four G B का है, जिसमें से चार जी बी मेरा भरा हुआ है। तो रिकॉर्डिंग किस प्रकार करना है, यहाँ पे देखिए रिकॉर्डिंग ड्यूरेशन है, आपको दिख रहा है रिकॉर्डिंग ड्यूरेशन, और यहाँ पे तीस मिनट आपको लिखा हुआ दिख रहा है। सपोज़ कर लीजिए कि मुझे तीस मिनट नहीं, मुझे एक घंटा का रिकॉर्डिंग करना है, तो यहाँ पर सिंपली आप इस, इस वाले जगह पे जाके एक बार ओके प्रेस करोगे तो एक घंटा का ऑप्शन आ गया। फिर से ओके प्रेस करोगे तो एक घंटा तीस मिनट का ऑप्शन आ गया। फिर से ओके प्रेस करोगे तो दो घंटा का आ गया। फिर से ओके प्रेस करोगे तो ढाई घंटा का आ जाएगा। सपोज़ कर लो कि मुझे एक घंटा का करना है तो मैं इस बार पीछे जाऊंगा तो दो घंटा, डेढ़ घंटा और यहाँ पे एक घंटा, तो इस तरह से आ गया। आ, मुझे सपोज़ कर लो एक ही घंटा पे रिकॉर्ड करना है, तो रिकॉर्ड करने के लिए वहाँ पे ऊपर देखो, देखो मैं रिमोट किस प्रकार हैंडल कर रहा हूँ। ऊपर देखो रिकॉर्ड का ऑप्शन है, तो इस पे रिकॉर्ड पे आपको क्लिक कर देना है। तो जिस प्रकार आप रिकॉर्ड पे क्लिक कीजिएगा तो आपका रिकॉर्डिंग ऊपर देख लो, रिकॉर्डिंग हैज़ स्टार्टेड सबसे ऊपर लिखाया था, आपको शायद कैमरा की वजह से नहीं दिखा होगा। तो पता कैसे चलेगा कि ये वीडियो मेरा रिकॉर्ड हो रहा है, तो फिर से आपको वही चार बटन में से कोई बटन आपको क्लिक कर देना है। सपोज़ कर लो कि मैं कोई बटन क्लिक कर दे रहा हूँ, तो देखो ए वी, ए वी के नीचे आपको छोटा सा कुछ दिख रहा होगा नज़ारा, तो वहीं पे मेरा रिकॉर्डिंग चालू हो गया है। मेरे को दिख रहा है कि मेरा अभी तेईस से चौबीस सेकेंड तक हो रहा है। तो इस तरह से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और रिकॉर्डिंग को मान लो कि अभी कैंसिल करना है तो फिर से वही चार बटन में से कोई एक बटन क्लिक कर लो, तो रिकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हो सबसे नीचे स्टॉप रिकॉर्डिंग है, सबसे नीचे स्टॉप रिकॉर्डिंग है। तो फिर से ओके क्लिक कर दो तो रिकॉर्डिंग आपका स्टॉप हो जाएगा। उससे पहले ये आपका मांगेगा, क्या मांग रहा है कि स्टॉप एंड सेव। अगर मैं इसे मैजिक रिमोट की तरह हैंडल करना चाहूँ तो ये वाला बटन को कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास। कैंसिल का ऑप्शन है, स्टॉप एंड सेव का ऑप्शन है, do not save, और यहाँ पे क्या है चेंज एंड टाइम। तो मान लीजिए कि मुझे ये रिकॉर्डिंग मुझे चाहिए तो स्टॉप एंड सेव कर दो, नहीं चाहिए तो कैंसिल कर दो, do not save चाहिए तो do not save यानी कि सेव नहीं होगा हमारा, चेंज एंड टाइम यानी कि हम टाइम बदल सकते हैं। मुझे ये रिकॉर्डिंग चाहिए तो मैं स्टॉप एंड सेव पे सिंपली क्लिक कर देता हूँ, तो ये रिकॉर्डिंग मेरा हो चुका, यानी कि सेव हो चुका। ऊपर देख लो आ, कुछ मैसेज आया रिकॉर्डिंग है जस्ट स्टॉप्ड। और सपोज़ कर लो कि मुझे अब रिकॉर्डिंग देखना है कहाँ से मेरा क्या रिकॉर्डिंग है, तो रिकॉर्डिंग आपको मैं अभी दिखा देता हूँ। यहाँ वही चार बटन में से कोई एक बटन आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे सबसे नीचे आइए तो ये स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन और यहाँ पे स्टार्ट लाइव प्लेबैक और यहाँ पे रिकॉर्डिंग्स हमें देखने को मिल जाती है। तो रिकॉर्डिंग्स वाले ऑप्शन में जाकर सिंपली आपको क्लिक करना है, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो मैंने दो वीडियो अभी रिकॉर्ड किया है, ये मेरा पहले का वीडियो था और ये मैंने जो अभी रिकॉर्ड किया है। मैं आपको चला के दिखा देता हूँ ये वीडियो।
देख सकते हो मैंने जो भी रिकॉर्डिंग किया वही same to same recording recording हुआ, आप लोग देख सकते हो। तो मैं एक बात और बता देना चाहता हूँ कि जितना साउंड में अगर आप टीवी का साउंड जितना ज़्यादा में आप अगर रिकॉर्डिंग करते हो उतना भी रिकॉर्डिंग में भी आपका अच्छा साउंड आएगा। अगर साउंड आप 10 पे करके रिकॉर्डिंग करते हो तो आपका साउंड ऐसे 10 ही पे आएगा, ज़्यादा नहीं आएगा। सपोज़ कर लो कि मुझे ये रिकॉर्डिंग डिलीट करना है, तो डिलीट में माउस पे सबसे पहले रिमोट को माउस बनाना होगा, तो रिमोट को माउस बना लिया। अब रिमोट को माउस बना के अब मुझे कहाँ पे जाना होगा, तो यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे मैं गया तो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे गया तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है, तो डिलीट पे इस पर आपको क्लिक करना है। कौन सा वीडियो डिलीट करना है, सपोज़ कर लो कि मैं ये वाला डिलीट कर देता हूँ, तो इस पर सिंपली आपको क्लिक करके यहाँ पे सेलेक्ट ऑल है, यहाँ पे कैंसिल है, यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है, तो ये वीडियो मेरे को डिलीट करना है, तो ये वीडियो मैं डिलीट पे क्लिक करके और यहाँ पे यस पे क्लिक कर देता हूँ, तो मेरा डिलीट हो गया। तो वो डिलीट हो गया। अब सिंपली मुझे जाना है क्या, हाँ रिकॉर्डिंग से मुझे हटना है, वही मेरा फ्री डिश पे जाना है वापस। तो सिंपली आपको यहाँ पे होम बटन पे चला जाना है। देख लो होम बटन मेरा ये ये रहा होम बटन, तो होम बटन पे जाएंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा हमारे सामने। तो कुछ इस तरह का, तो यहाँ पे थ्री ठो कोड दिख रहा है, तो कोड में ही जाके आपको क्लिक कर देना है, तो वापस हमारा डी डी फ्री डिश का चैनल आ जाएगा। तो सिंपली आप लोग जान गए होंगे कि किस प्रकार smart tv me Regarding किया जाता है। और इसके लिए आपको सबसे पहले पेन ड्राइव की ज़रूरत होती है। तो मैं आपको एक बार एक तो फ़ायदा बता देता हूँ कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने का फ़ायदा क्या होता है। देखो गाइस, बहुत सारे आजकल डीटीएच आ चुके हैं, जैसे कि डिश टीवी आ चुका है, टाटा स्काई आ चुका है और वीडियोकॉन डी टू एच, इस तरह बहुत सारे हमारे पास सेटअप बॉक्स आ चुके हैं। तो उन सब सेटअप बॉक्स में होता क्या है गाइस कि उन सब सेटअप बॉक्स में आपका रिकॉर्डिंग का सिस्टम भी दिया हुआ रहता है, लेकिन वो रिकॉर्डिंग का पैसा लेते हैं, एक दिन का एक रुपये लेते हैं, यानी कि महीना में तीस रुपये आपका रिकॉर्डिंग का लेगा और उनका जो पेन ड्राइव है लगेगा वो आपका सेटअप बॉक्स में ही लग जाएगा। लेकिन ये smart tv में फ़ीचर दिया गया है कि आपका कोई सा भी सेटअप बॉक्स हो, ये आपका टीवी में ही फीचर दिया गया है कि आप इसे रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब रिकॉर्डिंग करने का फ़ायदा अब मैं आपको बता देता हूँ। सपोज़ कर लीजिए कि आठ बजे रात को कोई मूवी दे रहा है और आ, आपको देखना है उसे और आपको नींद लग रहा है, तो आप तो नहीं ना देख पाओगे, नींद सो जाओगे तो आप कैसे देख पाओगे। तो वही आप रिकॉर्डिंग कर दो, रिकॉर्डिंग करके आपको टीवी से रिमोट से, टीवी के रिमोट से आपको टीवी ऑफ़ करना है कि स्विच ऑफ कर देना है। स्विच ऑफ कर दोगे तो आपका पूरा मतलब रिकॉर्डिंग नहीं होगा, और लेकिन टीवी के रिमोट से आप बटन को ऑफ़ कर दो, टीवी को ऑफ़ कर दो, आपका रिकॉर्डिंग हो जाएगा। ड्यूरेशन लगा दो तीन घंटा तक, हार्डली से हार्डली किसी चैनल पर मूवी देता है तो हार्डली से हार्डली तीन घंटा तक ही देता है, तो तीन घंटा का ड्यूरेशन लगा दो आप, फिर सुबह उठ के वो मूवी देख लो। तो फ़ायदा जान गए आप लोग। इससे हमारा ऐसे महीना का तीस रुपया कटेगा नहीं, जो कि आउट ऑफ सेटअप बॉक्स में महीना का तीस रुपया कटता था। तो इसी तरह से आप पेन ड्राइव लगा दीजिए, पेन ड्राइव लगा के आप कोई भी तरह का रिकॉर्डिंग कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो कम से कम दो सौ लाइक का मुझे एम है और कम से कम 500 व्यूज इस वीडियो पे आ जाना चाहिए मेरे ख्याल से। इसलिए जो भी इस वीडियो को देखेंगे अपने दोस्तों के पास शेयर कर देंगे और जो चीज़, जो भी चीज़ समझ में नहीं आए कमेंट में मुझे बताना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank.